नमस्कार मित्रों अगर आपका सर्मिकार्ड बना हुआ है तो आपके लिए एक बड़ी अपडेट निकल के आई है मित्रों राजस्तान सरकार ने सर्मिकार्ड दारकों के बचों को चातरवर्ती देने की गोशना की है इस योजना के अंतरगत आप रुपए 35,000 तकी चातरवर्ती प्राप्त कर सकते हो मित्रों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं चातरवर्ती प्राप्त करने के लिए आवेदन कब वै कैसे करना है कौन कौन से डोकूमेंट्स की आवसटा पढ़ने वाली है कौन सी कच्छा में कितनी चातरवर्ती दी जाएगी इन सभी प्राशनों के उतर जानने के लिए इस वीडियो के अंतर तक आप बने रहें साथ में मित्रों अगर आप हमारे यूटूब फैनल पे नए हो तो इस यूटूब फैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि सरकार द्वारा चलाई जाने वाली विबिन योजनाओं की जानकरी आपको सही समय पर मिल सके मित्रों अब बात करते हैं चात्रवती किन चात्रों को दी जाईगी यह जो योजनाओं है इसके अंतर गत सरमकों के बचों को चात्रवती परदान की जाईगी तो अगर आप एक सरमको तो आप इस योजना का लाब उठा सकते हो मित्रो अब बात करते हैं कौन कौन सी कक्षा में कितनी चात्रती आपको मिल सकती है तो मित्रो आप स्क्रीन पर देख सकते हो ये पूरी लिस्ट है मैं आपको एक बार ये सारी लिस्ट डिटेल में समझा देता हूं कि कौन सी कक्ष्या में कितनी चात्र रुपे आपको मिलेगी कक्ष्या 6 से लेकर कक्ष्या 8 के चात्रों को जो लड़कें हैं उनको 8000 रुपे और जो लड़कें हैं उनको 9000 रुपे दिये जाएंगे साथ में जो special category के चातर हैं उनको भी 9,000 रुपे दिये जाएंगे साथ में मित्रों कच्छा 9 से लेकर कच्छा बारत के चातरों को 9,000 रुपे और चातराओं को 10,000 रुपे चातर रटी के रूप में दिये जाएंगे जो college में चातर बढ़ते हैं यानी graduation कर रहे हैं उन चातरों को 13,000 रुपे और चातराओं को 15,000 रुपे दिये जाएंगे चात में मित्रों professional graduation करने वालों को चातर हैं उनको 18,000 रुपे और चातराएं उनको 20,000 रुपे दिये जाएंगे और जो डिप्लोमा है जो चातर डिप्लोमा कर रहे हैं उनको 15,000 रुपे और जो चातर हैं उनको 17,000 रुपे चातर वर्ती के रूप में दिये जाएंगे और जो चातर PG कर रहे हैं उन चातरों को 23,000 रुपे और चातराओं को 25,000 रुपे दिये जाएंगे तो ये सारी लिष्ट थी आप उच्छी तरह से समझ में आ चुका होगा कि कौन सी कच्छा में कितनी छातर रुटिया को मिलने वाली है वित्रों आगे बात करते हैं आवेदन करने के लिए कौन-कौन से डोकॉमेंट्स की आफस्टा पढ़ने वाली है तो आप स्क्रीन पे एक लिष्ट देख सकते हो और जो सबसे पहले जिस डोकॉमेंट्स की आफस्टा आपको पढ़ेगी वो है आधार कार्ड यानि जो भी चात्र या चात्रा आवेदन करेगा उस चात्रा या चात्र का अधार कार्ड बना हुआ हो ना आउस्टक है साथ में आदार कार्ड में मुबाइल नंबर भी लिंक होना आउसक है क्योंकि आप जब भी फॉर्म बरोगे तो इस आदार कार्ड में जो भी मुबाइल नंबर लिंक है उन मुबाइल नंबर पे एक OTP आईगी तो वो OTP आपको फॉर्म बढ़ते समय आपको जरूरत पढ़न लिए हैं तो बित्रों साथ में आपको जनाँदार कायर्ट की अफिट, पड़ने वाली है। जनाँदार कायर्ट की आफिटाा फिडियर्ट होना चाहिए, यानि जिस भी सथास्भ के नाम आप या जिस बचे के नाम आप सातर उती के लिए अविधन कर रहे हैं। उस बचे का नाम जनादार कार्ड में जुड़ा हुआ होना आशक है। साथ में जो नाम है वो सही होना चाहिए। और जो अगला डूक्मेट भी तरह हो वो है सर्मी कार्ड तो आपके पास राजस आई है, वो 1,20,000 रुपइ से कम होनी चाहिए. मित्रों अगला डौकोमेंट रसन कार्ड. आपके पास रसन कार्ड होना आउस्क है. अगला डौकोमेंट रस्कूल परमान पतर. तो यह स्कूल परमान पतर आपको स्कूल के माद्यम से मिलेगा. आप स्कूल से इस परमान पत्र को राप्त कर सकते हो और साथ में मित्रों पासपोर्ट साइड फोटो यानी सातर या सातरा का आपके पास पासपोर्ट साइड फोटो आपको फॉर्म बगते वक्त लगाने पड़ेगी तो मित्रों ये सारे डॉकॉमेंट्स आपके पास होने आउस्चक है इन में से अगर आपके पास कोई डॉकॉमेंट्स नहीं है या फिर ये सारे डॉकॉमेंट्स अपडेट नहीं है तो इन्हें अपडेट करवाले है शाथ में मित्रों राजस्तान सरकारद्वारा चातरवर् सुसना करती गई है इसके लिए जल्दी आवेदन शुरू होने वाले हैं जब भी आवेदन शुरू हो जाएंगे हम आपको इस यूटूब में पूछ सकते हैं साथ में मित्रों हमारे यूटूब चैनल को सिस्क्राइब कर दें जाकि यह फॉर्म ओपन हो जाएंगे तो आपको इसकी जानकरी प्राप्त हो सके तो मित्रों मिलते हैं अगले वीडियो में ओके फ्रेंट्स ठैंक्स पर वचिंग इस वीडियो